तमस्कार सबीकों मैं प्रिशान शर्मा नवभारती परिवार में आपका हारदेख स्वागत करता हूं हारदेख अमिजन्द करता हूं दोस्तों आधम संस्कत व्यावकरण का जो हमारा कारक प्रकरण चल रहा था उसमें हम तर्दिया चतुर्थी पंचमी सश्टी और सब्टम करते दोस्तों देखते हैं देखिवा कि प्रक्तिा व्यम्वक्ति कैज क्या करेंगे कि जिसकी साइता से कारकिया जाता है जिसकी सायता से कार्य किया जाता है उसमें क्या होती है उसमें क्रतिया विवक्ति होती है जैनकी किसी की भी सायता से हम कार्य करेंगे तो उसमें क्या हो जाएगा तृतिया विवक्ति होती है जैसे रचना कलमेन पत्रम लिखती तो इस बाकि में क्या है पत्र का क्या हो रहा है लेकर किस्त पट्रपे लेकल किस से हो रहा है क क्लम से हो रहा है किसकी साइटा से को है न्हों किस आज़ करति है पत्र लिखति लिए तो यहला के साहिता कुस्सकी में है आप और देखी रावण को क्या कर रहा है बाण से बार रहा है किस की वाक्त है यहां पर जिसम किसी भी किसी की भी सहता ली जाती है उसे हम कहते हैं ठीके न दोस्तों जैसे रावन को किस से मार रहे है बार्च की मार रहे है तो अब इसके पर लिखते हैं जैसे तो इसमें किसके साथ जा रहा है राम के साथ किसके साथ में जा रहा है राम के साथ हो जाएगी तो इसमें क्या हो रहा है राम समय है तो चंद्रेन राम इनन में इनमें को जी है रहा है रहा है रामी किके जाल उसके बाद में समभा यानि क्या होता है साथ में तो भोजनेन समंझलम पिवती ठीक है ना दोस्तों तो भोजन के साथ में क्या करते हैं जल भी विए ठीक यानि की जहां पर हमारा जो है तृत्या भिभक्ति होती है वहांपर किसी साइत कि भी सायता से किरिति तो रामपाए में करती हो गई तो चंध्रे्ल में करती हो गई और भोझनƯ जलन उंसा है तृण्यदिस तीर और弟 समयरे समाढ होता है समाढ तो यह क्या करें कigne वह वाह एक शाह पघ्रम ए pierwszy minute कुछ बखती हो इसके बाते लेकिए दि दाने तो रामेर्वुन्हास सेयता दुकिता अबबद और की? इसकी सायता के तिर्टिया यह पर हो गई जैसे और भी देखते हैं जिस अंग में जिस अंग में कोई विकार प्रदर्शत करना हो उस अंग वाची शब्द में तर्तिया विवक्ति होती है जैसे जिस अंग में कोई विकार प्रदर्शत करना हो तो उससे क्या कहते हैं अंग वाची शब्द कहते हैं ठीक है नमस्तों जैसे देवगत्तहा नित्रेन काणह अस्ती तो इसमें क्या हो रहा है दोस्तों टरीन से क्या है वह थाला हुआ है कोई विकार मुत्रव प्रदर्शत कर रहा है तो इसमें क्या हो जाए हम अंग वाची सब्द नहीं ठीक है तो गोड़े के पार्ण क्या खंद है तो इसमें पादेर नित्रेण रामेण इसमें तृतिया निरुटी हो जाएगे उसके बाद में अग्रारियन क्या है फल प्राक्ति या तार की पूर्टा की अर्थ में सब्य की निरंतर्ता का बोद कराने के वाले शब्दों में क्या होती है तृतिया में वक्ति होती है यहां पर फल प्राक्ति है कारी की पूर्टा के अर्थ में कौन से ब्युक्ति हो जाएगी समें कि पूर्थ में समय इणरंतारता का बोद करानेके वाले शब्दों में कौन से ब्युक्तउihin तृतियाया गंति हो जाएगी यहांपर हम समय की ने थीकिक ना तो यह सब्ताइब में कौन से मोखती जाएगी तिरते हमिपक्ति हमारी हो जाएगी ठीक है बाल हवावा सब्त भी दिवशे में निरो गहा जा और शब्त भी दिवशे में क्या जाएगी यह क्या बतारा है साब जिनों के लिए बता रहा है ठीक ना? यारकि हमारे यह दुनिएम कहा है कोई भी फल्क्राप्ती या पूरगण रखमे अगर समय की निर्फ तर्था का बोध करा रहा हो तो उसमय but हमारी को मच्प दुख़्छोक दूस्तों तृतिया विवक्ति हो जईगी ठीक है अगरा नियम देखू प्रथक बिना तथा नाना के योग में दुतिया तर्थिया पंचिमी विभक्तियों पंचिमी विभक्तियों में से कोई भी एक लगती है प्रथक बिना नाना के योग में दुतिया तर्थिया पंचिमी विभक्तियों में से क्या होता है कोई भी यह प्रफषक बिनाया नाना की योग बिनाया नाना की योग है दुर्टिया तर्टिया या पंचमी दिवक्तिवा मैंसे परपने सबस्काने करें, अपने अलग अलग बब्रति लौकी। कर सकते हैं तो आस्मान रच्छतु समत्हा इश्वरम इश्वरेण इश्वरात्वा प्रथकना को अपी आस्मान रच्छतु समत्हा इसके बाद में देखिए घ्राइव दोतिया बिद्धया व नाना न शुकम तो इसमें हम वा नाना ना शुकम हमारे ऐम में दुतिया चरतिया और पंचिंडेवक्ति में से और इन बात्यों का हम क्या कर सकते हैं प्रियोग कर सकते हैं ठीक है ना दोस्तों यह हमारे विवक्ति होगी इसके बाद में चतुर्थी विवक्ति क्यों चलते हैं देखे चतुर्थी विवक्ति में क्या किरा है कि संप्रदान तारत की योग में चतुर्थी विवक्ति होती हैं किसके ओन ती दोस्तों सम प्रदान कारत की योग में करतारे को करण से संप्रदान तो संप्रदान के योग में कौन से मोक्ति हो जाईगी दोस्तों वारी जत्वल्थी विवक्ति जाईगी, इसके बाद देखिये, क्या करे रहा है कि दादातु की योग में दाधात्यू की योग में जिसे दिया जा रहा है उसमें को क्यों सब्सक्राइए ठीक है न राजा विट्षुपाय वस्त्रम ददाती यानि कि देना विए प्रण्ता क custardा विक्षण में 나 विक्षण विक्षण में कि आपड़ा के तुछी विक्षण Бिबख्ति तो 179 लिए उसके ना वासरता ब सिबी वक्ति गुल जाएक अपर सब्दों या धात्यों के योग में कूंसी होती थिया जैसे रुच को하는데 यानी अच्छा लगना तो बालक को क्या अच्छा लगता है तो रोच्टे में भी क्या होगी चत्रति में रोच्टि में भी क्रोध्य तो इस सुनुद्य में क्या है जोच्टि में भी क्रोध्य हो जाएगी कुछ दोस्तों यानि कि हमें यह जो कुछ दातु और सब्द है इनके वह गुनाई भी हमें क्या करना है चतुर्ती विवक्ति करना है ठीक है दोस्तों इसके आले देखिए हम और फीर दारेसं जिए देखिए दोस्तों को फियानि के होता है क्रोध करना तो माता क्या क्या रही है तो माता क्या कर रहे है पुत्रपर क्या कर रहे है क्रोध कर रहे है तो पुत्राएं लोगोंशी विवक्ति हो जाएगी इसके बाद में दूह दूह करना तो मद्न मती चात्र योग्या चात्रा ज्रुषागति तुह पर क्या होगा प्रिण फिश्मार्ण क्षागद हो जाएगे इस प्रह है जहाना तो आभू शारे न अभ्याती नौरी ठीक है इसमें कर रहा है इस्प्रह में क्या अये इसमें कुण से Bestly hetnik राएगी चतुर्थी विवक्ती हो जाएगी यह घैंएं इसके बाद में पिए इस्ध्या तो द्रव में exist 20 спас 3 जैना है इसके बाद पिए ऊप्ष आरकेSM nिणदा दोस्तों निंदा करना तो धनहीन धनिकाय अशुयती तो हमारे अशुय शब्द के योग में कौनस्पी वक्ति हो जाएगी मतलब चतुरती वक्ति को हम करें ठीक है दोस्तों आगे देखिए नमा नमा यारे नमस्कार करना है तो गुर्वे नमा तो स्वस्तिक यानि कल्यान हो तो स्वस्ति प्राणिभ्या ठीक है यानि कि सभी जो प्राणि है उनका क्या हो कल्यान हो बिर्ष्वा यानि पीत्रों को जल दे तो वित्रभ्वै लिद्व्य कि तो आग्रे स्वाहा यानिकि किसी को क्या कर रहें कोई चीज शमरत करfeit तो स्वाहाट शब्द के अर्थेवर्ण क्या होगी हमारी जो है चतुर्थी विवक्ति हो जाएगी नी विदधाह तो नी प्रसविदधाह और निवेदल करना सहा गुरवे निवेहति ठीके दोस्तों देखो पूप यानि करोद करने जिसमा क्या कर छिए पुत्र पर कर रहे हैं तो इसमें भी क्या होगी चतुर्थी विवक्ति हो जाएगी पर श्रieron को चाहना आपुस्देस क्रति प्रती नियानि कि तो चत्तुरती विवक्ति ही हैं हिर्षा किस्की कर रहा है। हम कि श सका एंगी चतुर्ती विवक्ति कुछ ना है जाएगी और नमर्प्ट में गरना व्मक्ट फट्रकर अभूर्प्ट हो जाएंगी स्वास्ति तो स्वास्ति हो क्या हो एक तो अग्ने है इसाइजिकाब्नुख्त...? चतोरति विभक्ति हो जाएगा नी पलास बीन निवेदर करना तो साघरुबरिक निवेदर जाएगा तो इस तो जिस भीक खेंकängen है यह दोस्तों एक्षैक होती है फ़क्ती क्यों है हम पागरं कार थारक में देक्यों होता है फ़क्षै को होरती है और चतौर्ती में सब्सक्राइण सबस्फरतर वरा है इंतर अपुन सब्सक्राइब तो एपको नियम पूर्वग पढ़ा जाए इसमें पण्चमी रिवक्ति हो जाएगी जिस से इतों पढ़ेंगे उसमें पांचमी रिवक्ति हो जाएगी थीक है दोस्तों आगे दीखिए जैसे अहम गुरुहो संस्कृतम पठावी तो हमें क्या कर रहे हैं गुरु क्या कर रहे हैं संस्कृत को पढ़ा रहे हैं ठीक है ना इसके बाद में देखिए जहां से कोई बस्तू उत्पन होती है उस मेरी पंचने विबक्ति होगी यहां से कोई बस्तू उत्पन हो जाती है उसमें क्या हमारे पंचने विबक्ति हो जाएगी ठीक है जैसे गंगा केमालया प्रभगति इसके बाद में बीजात जायती ब्रक्ष तो ब्रक्ष किस से उत्पन हो रहा है प्रियोज से तो पंच मीथ में बगती हो गई जैने के जिससे हम उत्पन कर रहे हैं उसमें हमारी व्हुत्ती हो जाते हम प्रियोग कारें ठीके दोस्तों आगे देखिए जहां से कोई व्यक्ति या बस्टु अलग होती हो ठीक है यहां क्या कर रहा है जहां से कोई व्यक्ति या बस्तु अलग होती हो उसमें व्यक्ति होगी जैसे ठीक है न तो ब्रक्षाद पत्रानी पतंती ठीक है न तो ब्रक्षों से क्या है जो क्या अलग हो रहे है पत्ते अलग हो रहे है ठीक है तो ब्रक्षाद पत्रानी पतंती तो ब्रक्षाद में क्वोचिक पत्ति जाएगी पंच्रमिगवट्री हो जाएगी जिसके न याँ पर मोहर्म क्या हो रहा है विद्ध्याले से अलग हो रहा है ठीक है था इसके बाद मा देखिए जीत्रा लिए Penghe तत्रस्दात्वों के योग में मैं भाई हे तु में वी क्या होगी पंचमी क्वक्ति वीक राव तत्रस्दात्वों में भाई क्या करते हैं दरते हें तो पाप नहीं कौन से भी बखती है दोस्तों पंच में भी बखती है ठीक है अब इसके आगे हम लेखते हैं कि देखिए दोस्तों तो रक्षट चोरा त्राइट तो चोरा कमें कौन से होगी हमारे पंच में प्यवक्ति का प्रयोग हम करेंगे हमारी पंच में कर रहे हैं ठीक है न गोस्तों आगे देखिए चोरा कमें पंच में और हमारे पंच में प्रयोग के योग में भी कौन से भी बखती होती है ठीक है जैसे है कि रिते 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 रिकार आज़े क्या हुता है भी न तो इस रांग धेल को अपि में रख्षगहाँ तो तो रिते के ऊधुमें पंच में पींक्ति युद्ट आभी प्रवति देकर शुरू कर प्रवतिं का बत्रति आफ्यागां तो इश्वरात प्रत्हकह नास्ति न दोस्तों। रिते की योग में प्रत्हकर चाहेगी पंच्मी प्रत्हकर इश्वराट प्रथकह नास्तिको वपिरक्षकह चीए ना इसमाद दूरम तो प्राठ में कह विध्यालयह ग्रामात दूरम चीए ना तो दूरम के योग में भी क्या है ग्रामात में को शुप्ति है पंचमी की वक्ति है इसके बाद बही यानि बहाद तो मुशत क्या कर रहा है इसका मत्रहा है तो मुशत बिल्लिक को देखकर भी क्या दर रहा है बहार आ रहा है थे आप में कहुंसी ब्यक्ति क्यों ने पर रहा है अब तो तो यह वो क्या है है तो तो सुबने क्यों तो ग्राम के पास में क्या है दोस्तों नदी है ठीक है ना दोस्तों यानि कि रिद्दे के योग में इस्वराप रितेनत ओवापी ममर अच्छत प्रवति की योग में अलग इस्वराप नास्ति की अपनी रख्षा कहा दूरम यानि दूर विद्ध्यालेया गिरामात दूरम अस्ति और पही यानि बाहर तो मुशा कहा विलात पही आज अच्छा कहा और आरंद करके तो सोम वासराथ आरंद्यंप्रष्टी जाया दे और आराथ अरात निकट्ट ग्रामाद आरात नदि अस्ति अननत्र कह दो कोने बालें तुद्ध्धवर्ण और पूर्वारी पहले तो बिध्धा दयात पूर्वग्रह पुरून तो तो पठनात अनतरम कीड़ा चेत्रम का अच्छा यानिकि पठनात में कुछ वक्ति होगी यावारी पढ़ने के बाद क्या कर रहा है कीड़ा चेत्र में जा रहा है प्रमाद के अर्थ योग में कौनसे हो गई पंचमी वक्ति होगी यानिकी जो यादियम हमारे है इने की योग में हम क्या कर रहे है पंच पंचमी वक्ति को कर रहे धी कर रहे चंदे से श्हाला है विध्याल आं से पिढ़े कर रह तो पूर्ग के योग में को वक्ति हो गई दोस्तों पंचमिंग वक्ति हमारी हो गई है तो मुशक को देख करके बहार आगाता है तो भेट के योग में हमारी को वक्ति हो गई प्रयोग करें तो इसके आगे हम देखते हैं क्या है , इसम तो का सस्टी विवक्ति है संबंध सश्टी विवक्ति ही भवति इसका सस्टी सेते जहां पर संबंध हो रहा हो उसके हम कौन से विवक्ति करेंगे सश्टी विवक्ति को हम करेंगे ठीक है ना दोस्तों जैसे रमेश संस्क्रत तर्श्यह पुस्तकम पठती ठीक है तो रमेश जो है संस्कत को क्या कर रहा है तो यहां रमेश में क्या है संस्कत की पुस्तक है उसका क्या है आपर संबंध है तो दोस्तों दूसरा नियम के रहा, यदा बहूशु कष्य चित एक कष्य जाती गुन क्रियाभी विशेयस्ता प्रदर्ष्यरे तदा विशेशन शब्दे सह इस्टन अथवा तमब प्रतेश योगह क्रियते तसमात चों विशेश्ता प्रदर्ष्यते तस्मीर सष्टी विबह्ती अथवा यहीं कि यहां पर जाती गुण क्रिया विसेस्था को प्रदिश्थ करते हैं तस्मीर उसके में वी क्यों होती है सच्टि भीवक्ति होति जाती गुण किरिया विशेशन प्रिते तमक प्रिते आदी के जो आधार में क्यों होगी सच्टि मिवग्ति और सच्ठि भीवक्ति को हम करते हैं यह इसका निर्दार में कभी नाम कभी शुवा काली डासह स्रेष्ट है तो कभी जो स्रेष्ट है वो कौन से हैं काली डासह है तो इसमें सश्टी और सप्तिमी विवत्ती हो जाएगी ठीक है तो इसमें क्या पूर रहें चात्र जो है वो सुरेष्ट के साथ क्या करें ठीक है ना दोस्तों तो इसमें क्या जाएगी सश्टी विवक्ति को हमाद करने सब्स्टी और सब्स्ति में जोनों ही हो जाएगी ठीक है वह जो लिकित शब्दाराम योगे सश्टी विवक्ति भवत्ती यह जो शब्द है इनके योग में भी हम क्या करेंगे सश्टी विवक्ति को करेंगे जैसे देखिए अधा यारी होता है बीचे ठीक है और इसका क्या है ब्रक्षष्या अधा बालकह सेते तो अधा के योग में हम कौन सी करेंगे सश्टी विवक्ति करें ठीक है ना इसके बाद में उपर यारी उपर तो भवर अश्टी विवक्ति का प्रयोग करेंगे तो बिध्याले के सामने क्या है मंदिर है तो पुर की योग में कि उप्रशा के करेंगे सस्टी विवक्ति का प्रयोग करेंगे समख्षम के वत्रवग क्या होता है सामने होता है तो अध्यापकश्यह समख्षम सिष्ष अस्थी तो अध्यापक के सामने जो है वो क्या है सिष्ष है यहीं कि समख्षम के अर्थ में भी हम कौन सी विवक्ति को करेंगे तो ड़ेक्ष्य कि रहोग क्या हुआ व्हां है सच्टिंब्वक्ति का प्रेज करेंगे सश्टी विवक्ति का हम प्रिवोग करेंगे खीगे न दोस्तों इसके आगे हम और देखते हैं देखिए क्रति क्रति यानि के लिए बालकश्य क्रति दुख्दम आनाए खीगे न तो सश्टी विवक्ति का हरोग करेंगे सश्टी विवक्ति यानि ंदर तो घ्रा ऊस्व माता बिधते sisti तो नीचे सामने बीच में के लिए अंदर बाहर इत्यादी कि वेक्टी का प्रयोग करें गे शच्छी विवक्ति का प्रयोग तुछ तुल्य वास्टी सब्दानाम योगे सश्टी अथ्वात्रतिया विभक्ति भावत्य तुल्य वास्टी जो शब्द है तुल्य आथे तुलो पात्माध्यां तुल्य वास्टी जो शब्द है उसमें सश्टी अथ्वात्रतिया विभक्ति का भी हम प्रयोग करते हैं ठीक है दोस्तों देखें। तुल्य वाद्ची के हम त्रतिया विवक्ति या सश्टी विवक्ति काविप्रोग हम काते हैं ठीक है दोस्तों अब आगे की और देते हैं कि देखिए दो यह हमारी सब्सक्राइब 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 तो इसमें के आधार पर शिद्धी होती है उसमें अधीकरण संव्या होती है आधारो अधीकरण तो आधार के द्वारा क्या होता है अधीकरण हो जाता है अधीकरणे चा तो शप्तम्या अधीकरणे चा इती तो शप्तम्या धीकरणे इती शुत्रेण शप्त्मी विवक्ति भवति ठीक है ना तो देखिए अब हमें आधार सिंघासरन तो अधार क्या है तो इस Parlnea सिंघासर ना तो इसमें जब क्या करता है ग्राम में निवास करते हैं तो इसमें भी हम कौन से प्रयोग करेंगे तो इसमें हम क्या करेंगे शब्तमी विवक्ति यादी करण भी हम कर सकते हैं तो दूसरा नियम हमार क्या करेंगे तो इसमें इसनें हक्रियते तश्मील सब्तमी विवक्ति भावती तो इसनें की क्या में भी क्या होती है तो सब्तमी विवक्ति जो है उसको हम करते हैं ठीक है तो दोस्तों तो पिता पुत्तर इसनें कर रहा है उत्तर से तो इसमें भी विवक्ति होगी दोस्तों शब्तमी वि करेंगे इसमें क्या कि रहा है कि जिसको आधार माना है जैसे राजा सिंगासन को आधार पे बैठा हुआ है और ग्लोब बसे हुए सब्सक्राइब करेंगे तीसरा नियम क्या कि रहा है कि सब्सक्राइब करेंगे करेंगे तो क्या करेंगे इसमें सब्सक्राइब करेंगे तो इसमें वह घृति कात्र के रहें कि यानिकी इसमें चत्त का रहतिकर में क्या करेंगे हैं। सब्दमी व्वक्ति का प्रहोग हम करें ठीक है दोस्तों इसके वाद चोथा जो नियमें हमारा वो क्या कह रहा है एक क्रिया यहां अनंतरम अपरा क्रिया भवती तरह पूर्ब क्रिया यहां तश्याश्यकर्परी शत्मी विवक्ति भवती यश्यचा भावेन भावल अप्ष्णम यहां कि एक क्रिया के बाद अपर्ब क्रिया भवती तता पूर्ब क्रिया यहां तश्यकर्परी और तो यहां पर क्या करें राम अपने अपने प्राणों का त्याग कर दिया तो यहां पर राम इसमें क्या हो जाएगी अब इसके बाद दिखिए शूरे अस्तम गते शर्वे वालका ग्रहम अगच्छन तो क्या कि रहा है शूरे सूरे अस्त के बाद सभी जो बालक जो है वो क्या कर रहे हैं अपने घर के लिए चल दिये हैं ठीक है रही हमारे क्रिया के आधार पर होने में जो जो आधिकरण में है आधार के अदार कर भी क्या करेंगे सब्त मी भबहति करेंगे और इसने अत्याधी हम क्या सब्सक्राइब लुब्प करेंगे और छोठाली एक क्रिया कानंतर में अपरा लिया भवती तल्हा पूर्भ करी आया थिश्कर्थी उसमें हम क्या करेंगे सब्सक्राइब करेंगे ठीके दोस्तों यहां पर हमारी जो कारे की कक्षा है वो समापन होती है अगली कक्षा में हम अगले टोपिक के साथ आपसे मुलाकात करते हैं आज के लिए इतना ही धन्यवाद दोस्तों